So what is up guys, welcome back to the channel and the world of unpredictability that is PUBG Mobile Esports. And आज की वीडियो पे बात करने वाले हैं PMWI 2021 Day 1 के बारे में। And guys overall standing and top teams आपकी स्क्रीन के सामने आ रही होगी। सो गाइस आज की वीडियो पे ना यही बात करने वाले हैं, जितनी भी टॉप टीम्स है उन्होंने क्या ऐसा यूनिक करा कि वो यहाँ पर टॉप पर है, क्या ऐसा प्लस वन करा अदर टीम्स के कंपैरेटिवली। सेकंड गाइस हम बात करने वाले हैं जितनी भी आपकी बॉटम टीम्स है उनकी तरफ से क्या चीजें हमको देखने को मिली जो अप्स एंड डाउन जिसकी वजह से उनकी परफॉर्मेंस थोड़ी सी हमको डाउन देखने को मिली। सो गाइस काफी अच्छी ऑब्जर्विंग वीडियो, एनालिसिस वीडियो होने वाली है, आपको जितने भी रीजन की टीम्स की मेंटालिटी है, लॉबी के मेंटालिटी बताने वाले। तो एंड तक गाइस काफी जरूर देखना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। फर्स्टली गाइस जो टॉप टीम दिख रही है, सबसे पहले Vampire स्पोर्ट्स, कल का पहला मैच काफी अच्छा खेला, ओपनिंग हर कुछ थी। स्टॉलवर्ट फैनकल की अगर बात करें कंसिस्टेंसी काफी अच्छी थी। USG, box, TJB, four rival and Vivo, इन सभी टीम में ना एक आपकी कॉमन चीज है, पता क्या कॉमन चीज है? टीम मेंटेलिटी की अगर बात करें, स्टार्टिंग के सर्कल्स खेलने का तरीका। सो गाइस अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे मैक्सिमम ऑफ द क्लस्टर, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ मैंने मार्क भी करा है। अगर आप क्लस्टर देखते हो सेंट्रलाइज क्लस्टर कितना है, मैक्सिमम ऑफ द टीम्स यहाँ पे सेंट्रलाइज पोजीशन पे आपको दिखने वाली है। सेकेंडली गाइस अगर हम बात करें यहाँ पे सेंट्रलाइज पोजीशन पे कौन सी टीम है जो आपका यहाँ पे एज खेल रही है, Vampire की टीम, टीजेबी की टीम लेट मूव कर रही है, स्टॉलवर्ट की टीम लेट मूव करती है, फोर राइवल्स 52 एंड इवन जो फैल्कन की टीम है वो आपका काफी ज्यादा यहाँ पे लेट मूव करती है। सो गाइस एक बार ओवरऑल स्टैंडिंग देख लो, परसेंटेज ऑफ टीम टॉप 8 में जो यहाँ पे एजेस खेलना प्रेफर कर रही है। गाइस आपको एग्जांपल देके बताता हूँ, जब यहाँ पे सेंट्रलाइज क्लस्टर बन रहा है, जैसे थोड़ा सा हल्का सा हार्ड शिफ्ट आता है, हल्का सा अगर आप नोटिस करोगे पूरा का पूरा एरिया, आधा जो मैप है आपका खाली पड़ा है एंड स्टॉलवर्ट अगर आपको देख रही हो इजी मूवमेंट है, कोई टीम्स नहीं है, कोई क्लैश नहीं है, जाके इन्होंने यहाँ पे प्रिजन का एरिया दिया, लास्ट तक जोन यहाँ पे बनता रहा। सेम गाइस टीम जो टीजेबी है, फोर राइवल्स है, 52 है, इनको ये काफी सारी चीजें बेनिफिट करती है। सॉल्वर्ड यही करती है, फर्स्ट सेकंड सर्कल थोड़ा सा डिले खेलती है, बट यहाँ पे लॉबी खुद हेल्प कर रही है इन टीम्स की कि आप जाके अच्छा खेलो। एंड कल के दिन पे अगर लॉबी ने ये रीड करा होगा तो आज के दिन पे आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। एंड गाइस ऐसा नहीं है ये चीज आपकी सिर्फ एक मैच पे हुई हो। तो गाइस ये सेकंड मैच है, इस पे भी देख लो काफी ज्यादा सेंट्रलाइज क्लस्टर आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। लेकिन गाइस यहाँ पे ना कुछ सारी चीजें लोगों की ना मेंटालिटी क्लैश भी हो रही है। क्या हो रही है, लाइक डीडब्ल्यूजी की टीम बिल्कुल नीचे से आ रही है घूम के, वो जाके अगर यहाँ पे अगर आप देखो कि सीधे अभी एंट्री मार सकती थी, इधर की तरफ से भी जा सकती थी, लेकिन गाइस उन्होंने क्या रास्ता प्रेफर करा, बिल्कुल वो जाएगी बिल्कुल एज करते हुए, क्लियर करते हुए। लाइक अगर आप अगर आप इसको बोले तो उन्होंने रोटेशन देना प्रेफर करा साउथ ईस्टर्न की साइड से। एंड ऐसा क्यों था, according to the flight paths maximum teams को लग रहा था जो क्लस्टर बनेगा वो इसी साइड बनेगा, पिकाडो की तरफ, यहाँ पे पावर ग्रिड की तरफ, लाबेंदी तक के कंपाउंड की तरफ। लेकिन गाइस सारी टीम ने अपोजिट करा, सारी टीम ने यही सोचा क्लस्टर यहाँ बनेगा, क्योंकि उधर की टीम को ज्यादा टीम थी नहीं, अलग की टाइप अगर आप देखते हो टीम थी नहीं, तो मैक्सिमम टीम ने सोचा टीम पहले मूव कर लेगी, अपन लेट मूव करेंगे एंड वहां से चल जाएंगे। लेकिन गाइस यही आपका डीडब्ल्यूजी के लिए थोड़ा सा यहाँ पे डाउन हुआ। वहां पर अगर आप देखोगे कितना क्लस्टर बन गया था। अगर आप देखते हो यहाँ पे Vampire की टीम है, मॉफ की टीम है, RSG वहीं पे अगर आप देखते हो यहाँ पे वाइल्ड कैट की टीम है, वीएसजी की टीम है। सो गाइस रो आपका जितना भी जितना भी अगर आप देखते हो यहाँ पे क्लस्टर एक ही साइड से बनता गया एंड एक साइड फ्री क्लस्टर था, ज्यादा बीटी नहीं हुई आगे टीम्स को अगर हम बात करें। लेकिन जैसे जैसे मैप्स आपका बंद होता रहता है, टीम ज्यादा है, लॉबी ज्यादा है, तो वैसे वैसे डिफिकल्टीज होगी। लेकिन स्टार्टिंग के सर्कल्स पे जो टीम यहाँ पे लेट मूव कर रही है ना, तो उनको कहीं ना कहीं काफी ज्यादा यहाँ पे बेनिफिट भी देखने को मिल रहा है। जल्दी जल्दी आपको मैचेस के ओवरव्यूज भी दे देते हैं। सो गाइस पहला मैच था, काफी लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे काफी सारे क्लैशेस देखने को मिलेंगे, एक्स वाई जेड होगा। ग्लोबल लॉबी है गाइस, पहले लोग यहाँ पे मेंटेन करके चलते हैं सारी चीजों को लेके। सो गाइस यहाँ पे ना एक चीज नोटिस करना, पूरे दिन पे कल पे जो आपकी साउथ एंड और आपकी ईस्टर्न साइड की टीम्स है उनको काफी ज्यादा दिक्कत हुई। फ्लाइट पाथ क्योंकि काफी ज्यादा फेवर नहीं कर रहा था, तो लोगों के यहाँ पे क्लैशेस हो रहे थे व्हीकल लेने के लिए, क्योंकि व्हीकल तो लेना ही पड़ेगा ना अगर आपको अपने ड्रॉप्स पे जाना है। तो गाइस वो बीटीज हमको देखने को मिली थी। फर्स्ट मैच था, काफी ज्यादा अच्छा था। Soul की बात करें, पांच से छह मिनट के अंदर रोटेशंस, कंपाउंड आपको पता है उनका प्राइम स्पॉट क्या है, सिक्स बिल्डिंग्स के एक्वायर करती है। स्काउटिंग बहुत ज्यादा ओपी ओमेगा की तरफ से देखने को मिल रही थी, आसपास के कंपाउंड को सारे को अच्छे स्काउट कर स्काउट कर रहा था। सिक्स बिल्डिंग को स्काउट करा, उसके ऊपर के अगर आपको हाउसेस पता है वहां पे अच्छे से स्काउट करा। हेक्टर यहाँ पे पूरा का यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे स्काउटिंग के लिए बग्गी को मारा था, बैक टू बैक के प्लेयर्स ने यहाँ पे फायर दिया। एंड इसके बाद अगर आपको एक चीज बताता हूँ, ओमेगा ने था जो, उसने क्या करा, सबसे पहले उनके मन में दिमाग पे आया था कि वो आपका शायद क्यूब की तरफ को जाए, लेकिन जितने में वो क्यूब की तरफ गए वहां पे दूसरी टीम ने एक्वायर कर लिया था। ओमेगा ने वहां पे जाके स्काउट करा था। उसके बाद ओमेगा ने यहाँ पे अकॉर्डिंग टू द सर्कल अगर आप देखते हो, जो सबसे सही भी लग रहा था कि वाटर सिटी तक शायद जोन जा सकता है, लाइक ओआर वाला जोन आप सभी को पता है कई बार फेवर करता है। सो उन्होंने वाटर सिटी को लिया, काफी अच्छा सिनारियो था, लेकिन हार्ड शिफ्ट खाया। एंड निगमा गैलेक्सी वहीं पे टीम थी, निगमा गैलेक्सी को वाइप करा उन्होंने, आगे की तरफ बढ़े। तो सेकंड मैच की अगर बात करें, यहाँ पर आपका ड्रॉप क्लैश देखने को मिला था बॉक्स एंड Soul का, लेकिन गाइस एक बंदा यहाँ पे काफी देर तक प्रोन था, जिसकी वजह से काफी ज्यादा यहाँ पे बीटी हुआ। लेकिन गाइस एक चीज बता देता हूँ, यह है ग्लोबल लॉबी, ग्लोबल लॉबी है तो यहाँ पे जब पता है टीम को कि यहाँ पे दो टीम फाइट कर रही है, पक्का पिकाडो पे जाएगी, तो मॉर्फ की टीम लाबेंदिता के कंपाउंड्स को लूट रही है, तो गाइस यहाँ पे पक्का थर्ड पार्टी होने के चांसेस आपके होंगे ही होंगे। अगर आप थोड़ी सी फाइट को डिले करते हो आपके लिए गेट कीप किया जाएगा, दूसरा बंदा किल्स उठाने जरूर आएगा। ग्लोबल लॉबी में ये सोचते कि कहां से किल्स उठाए जाए, तो सेकंड मैच का सिनारियो था। थर्ड मैच की अगर बात करें, आपका लोगों की जो मेंटेलिटी थी खेलने की, इस मैच में अगर मैं बात करूं, काफी ज्यादा लोग जो है स्टिक होके खेल रहे थे, ज्यादा स्प्लिट पे नहीं खेल रहे थे। अठारह मैन की लॉबी थी। डीडब्ल्यूजी के लिए फिर से वही बीटी हुई, वहां से लेट मूव करती है, उनसे ज्यादा लेट मूव आपकी वाइल्ड कैट की टीम करती है, डीडब्ल्यूजी को पिंग कर देती है एंड काफी सेंट्रलाइज जोन बना था। Soul के ऊपर काफी अच्छा जोन था, लेकिन थ्री मैन थे, उनका डिसएडवांटेज भी हुआ था। एंड अगर आप पूरा का पूरा मैच देखते हो, स्टॉलवर्ड ने काफी अच्छा मैच निकाला था। एज क्लियर करते हुए जाती है स्टॉलवर्ड, अपना पीछे कुछ नहीं रखती है, आगे अपना मस्त लोगों को मारते हुए जाती है। अक्षत का ना गाइज ये जो नेट था काफी बढ़िया था जो उसने नेट करा। उसके बाद I guess इसने पीका को यहाँ पे नॉक दिया।
आफ्टर डेट गाइस यहाँ पे एक चीज नोटिस करना, वो एक ही पोजीशन से दूसरा नेट कर रहा था, एक्शन यहाँ पे थोड़ा सा स्मार्ट निकला, उसने आपका फिर से नेट कुक करा, जैसे नेट कुक हो गया उसने हल्का सा पिक लिया, उसको यहाँ पे देख रहे हो आपको स्पॉट हो गया होगा एंड एग्जैक्टली उसने उसी पोजीशन पे नेट करा एंड यहाँ पे अक्षत का ट्रेड आया। आफ्टर अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे वीजीएस के बंदे आपको ऊपर दिखने वाले हिल की तरफ। तो गाइस यहाँ क्या होता है आपका जैसे ओमेगा ने यहाँ पे नॉक दिया टॉप का, अगर आप देख रहे होंगे ओमेगा ने यहाँ पे टॉप का नॉक दिया, उसके बाद ऊपर भी आपको वीजीएस के बंदे दिख रहे होंगे। तो ओमेगा और जो हेक्टर है वो आगे की तरफ का वो अग्रेस करते हैं, जो यहाँ टॉप होता है नीचे को चल जाता है, स्क्राई यहाँ पे पीका को रिवाइव दे रहा होता है एंड टॉप जो है टॉप को भी रिवाइव देने के लिए, मतलब तीन बंदे एक ही पोजीशन पे, एक्शन का एंगल आप यहाँ पे देख सकते हो। तो गाइस ऊपर से अगर आप देख रहे होंगे गद्दाफी ये यहाँ पे मार देता है एंड ग्लोबल लॉबी भी गाइस यही है कि PL lobby like kind of scenario कि आप जहां से ओपन खेलोगे कर लेगा आपको तो छोड़ेगा नहीं, तो वही सीन हुआ, ओमेगा को यहाँ नॉक पड़ता है वीजीएस से एंड उसके बाद टीम्स अप डाउन हो जाती है एंड स्टॉलवर्ट लास्ट हेक्टर को वहां पे उठा लिया। तो गाइस आज का जो डे रहने वाला है वो रहने वाला है डेज ऑफ कमबैक एंड आपको क्या लगता है कौन सी टीम कमबैक करने वाली है, एक बार कमेंट करके जरूर बताना। ये काइंड ऑफ मैंने ऑब्जर्वेशन वीडियो बनाई थी एंड थोड़ी चीजें बताई है टीम्स का खेलने का तरीका क्या है, एज मिड और सेंटर गेम।